आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में मैं आपको पीसी या लैपटॉप में SSD या Hard disk के partition कैसे करते हैं इसके बारे में बताने वाला हूँ। पीसी या लैपटॉप में SSD या Hard disk के partition करने के लिए सबसे पहले आप दिस पीसी पे राइट क्लिक करके मैनेज पे क्लिक कीजिए। मैनेज पे क्लिक करने के बाद disk management पे डबल क्लिक कीजिए। डबल क्लिक करने के बाद विंडो SSD पे राइट क्लिक करके श्रिंक वॉल्यूम पे क्लिक कीजिए। श्रिंक वॉल्यूम पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जिस साइज का partition करना है वो नंबर यहाँ पे टाइप कीजिए। यहाँ पे नंबर टाइप करने के बाद श्रिंक पे क्लिक कीजिए। श्रिंक पे क्लिक करने के बाद अनलोकेटेड पे राइट क्लिक करके न्यू सिंपल वॉल्यूम पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद फिर से नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। उसके बाद फिनिश पे क्लिक कीजिए। फिनिश पे क्लिक करने के बाद आपके लैपटॉप, डेस्कटॉप या पीसी में partition क्रिएट हो जाएगा। इसी तरह से आप विंडोज सेवन, विंडोज़ टेन या विंडोज़ 11 के लैपटॉप, डेस्कटॉप या पीसी में SSD या Hard disk के partition कर सकते हो।